हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत करते हैं बिहार आर्थिक सर्वेक्षण के इस दूसरी वीडियो में। हम बात करेंगे बिहार में उत्पादित होने वाले प्रमुख फसल, दूध, सब्जी तथा फल इत्यादि के उत्पादन में बिहार का कौन सा जिला पहले, दूसरे और तीसरे स्थान पर आता है। इस वीडियो में हम मुख्य रूप से इन्हीं सब के बारे में बात करने वाले हैं। इन सब टॉपिक्स से एग्जाम्स में हमेशा प्रश्न आते रहते हैं और आपकी सामान्य जानकारी के लिए भी यह काफ़ी मददगार साबित होगी। तो आइए हम शुरू करते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा देंगे। और अगर आपने अभी तक हमारा बिहार आर्थिक सर्वेक्षण का पार्ट वन वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को ज़रूर देख लेंगे। उस वीडियो का लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं वीडियो को। हम सबसे पहले बात करते हैं फसलों के बारे में, और फसल में हम सबसे पहले देखते हैं कि चावल के उत्पादन में बिहार का कौन-कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर है। हम देख रहे हैं कि चावल के उत्पादन में सबसे ऊपर जिस जिले का स्थान आता है वह है रोहतास, यानी कि बिहार में सबसे ज़्यादा चावल का उत्पादन रोहतास जिला में होता है। वहीं चावल के उत्पादन में दूसरा स्थान औरंगाबाद का है और तीसरा स्थान कैमूर जिला का आता है। यानी कि चावल के उत्पादन में सबसे ऊपर रोहतास, उसके बाद औरंगाबाद और तीसरे स्थान पर कैमूर जिला आता है। वहीं हम बात करते हैं गेहूं के उत्पादन में, तो गेहूं के उत्पादन में भी पहले स्थान पर रोहतास है, दूसरे स्थान पर मुजफ्फरपुर और तीसरे स्थान पर सीतामढ़ी आता है। यानी कि चावल और गेहूं दोनों के ही उत्पादन में रोहतास जिला अव्वल दर्जे पर है। अब हम बात करते हैं मक्का की, तो मक्का के उत्पादन में कटिहार, पूर्णिया और अररिया ये, ये, यह तीनों जिला क्रमशः प्रथम, दूसरे और तीसरे स्थान पर आता है। यानी कि सबसे ज़्यादा मक्का का उत्पादन कटिहार में होता है, उसके बाद पूर्णिया में और उसके बाद अररिया में। यह तीनों जिलों बिहार के उत्तर पूर्वी भाग से आते हैं। <clears throat> वहीं हम बात करते हैं दलहन का, तो दलहन के उत्पादन में सबसे पहला स्थान पटना जिला का है, वहीं दूसरा स्थान सुपौल का और तीसरा स्थान मधुबनी का है। यह जो डाटा हम आपको दे रहे हैं वह इस साल के आर्थिक सर्वेक्षण से लिया गया डाटा है और यह एकदम एक्यूरेट और लेटेस्ट डाटा है। अब हम बात करते हैं ईख उत्पादन का, तो ईख के उत्पादन में सबसे प्रथम स्थान पर पश्चिमी चंपारण है, वहीं दूसरे स्थान पर पूर्वी चंपारण और तीसरे स्थान पर गोपालगंज आता है। यह तीनों जिलों बिहार के उत्तर पश्चिमी भाग में आते हैं। अब हम बात करते हैं बिहार में उत्पादित तीन प्रमुख फल, यानी कि सबसे ज़्यादा किस फल का उत्पादन होता है? तो बिहार में सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन होता है, वहीं दूसरे स्थान पर केला है और तीसरे स्थान पर उत्पादित होने वाले फल में अमरूद का स्थान आता है। अब हम देखते हैं आगे बिहार में उत्पादित प्रमुख सब्जी, यानी कि किस सब्जी का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है बिहार में। तो इस क्रम में हम देखें तो बिहार में सबसे ज़्यादा आलू का उत्पादन होता है, वहीं दूसरे स्थान पर बैगन का उत्पादन होता है और फिर तीसरे स्थान पर प्याज का स्थान आता है। यानी कि बिहार में सबसे ज़्यादा उत्पादित होने वाला फल आम है और बिहार में सबसे ज़्यादा उत्पादित होने वाली फसल सब्जी आलू है। वहीं हम बात करते हैं मछली उत्पादन में शीर्ष स्थान वाले ज़िले की, तो मछली का उत्पादन सबसे ज़्यादा मधुबनी जिला में होता है। वहीं दूसरे स्थान पर मछली उत्पादन में पूर्वी चंपारण का स्थान है और तीसरे नंबर पर दरभंगा का स्थान आता है। वहीं अब हम बात करते हैं आम उत्पादन में, तो आम का उत्पादन सबसे ज़्यादा बिहार के दरभंगा जिला में होता है। उसके बाद पूर्वी चंपारण का स्थान आता है और तीसरे स्थान पर बिहार का मुजफ्फरपुर जिला है, जहाँ पर सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन होता है। वहीं केला के बारे में हम बात करते हैं तो केला का उत्पादन सबसे ज़्यादा बिहार के कटिहार जिला में होता है। वहीं दूसरे स्थान पर वैशाली और तीसरे स्थान पर मुजफ्फरपुर का स्थान आता है, जहाँ पर केला का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। यानी कि केला का उत्पादन सबसे ज़्यादा कटिहार जिला में होता है। वहीं हम बात करते हैं लीची के उत्पादन की, तो लीची के उत्पादन में बिहार का मुजफ्फरपुर जिला शीर्ष स्थान पर है। वहीं दूसरे स्थान पर पूर्वी चंपारण और तीसरे स्थान पर वैशाली का स्थान आता है। अब हम बात करते हैं आलू उत्पादन में, तो आलू का उत्पादन बिहार में सबसे ज़्यादा पटना में होता है और दूसरा स्थान पर नालंदा जिला है, वहीं तीसरे स्थान पर वैशाली का स्थान आता है। वहीं हम बात करते हैं प्याज के उत्पादन की, तो प्याज का उत्पादन सबसे ज़्यादा नालंदा जिला में होता है। दूसरे स्थान पर बिहार का पश्चिमी चंपारण और तीसरा स्थान पर बिहार की राजधानी पटना जिला का स्थान आता है। वहीं अब हम बात करते हैं दूध के उत्पादन की, तो दूध का उत्पादन बिहार में सबसे ज़्यादा पटना में होता है। वहीं दूसरे स्थान पर समस्तीपुर में होता है और उसके बाद मुजफ्फरपुर में दूध का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है, यानी कि दूध के उत्पादन में शीर्ष स्थान पर पटना स्थित है। तो ये था विभिन्न फसल, सब्जी और फल के उत्पादन में बिहार के जिलों का स्थान। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।